एक्चुअल में breakout हुआ है कि नहीं, ये कैसे पहचाने? और अगर पहचान भी गए कि एक्चुअल में breakout हुआ है तो उस पर हम एंट्री कैसे लेंगे, चलिए देखते हैं डिटेल्स में। Hello friends, welcome to my channel VJINVESTMENT। मैं जागृति आप सभी का स्वागत करती हूँ। बहुत से लोगों को breakout होने के बाद एंट्री कहाँ पर ले, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है, या फिर एक्चुअल breakout कैसे पहचाने, ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि breakout एक्चुअल में होता क्या है। अब मार्केट हमेशा वन साइड अप या वन साइड डाउन नहीं जाता, मार्केट हमेशा इस तरह से अप मूव देता है। तो यहाँ पर breakout होने के बाद मार्केट एक बार रीटेस्ट करने के लिए जरूर आता है। तो ये जो है, ये पॉइंट जो है हमारा एंट्री पॉइंट होता है। अब ये जो एंट्री पॉइंट है, जैसे ये मैं आपको निफ्टी के 15 मिनट के चार्ट पर दिखा रही हूँ, तो यहाँ पर फिर आपको क्वेश्चन आ सकता है कि हम इसे कौन-कौन से टाइम फ्रेम पर यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसे कोई भी टाइम फ्रेम पर जो है यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप इसे 1 आवर के टाइम पर यूज़ कर सकते हैं, 1 आवर के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं, आप इसे 1 डे के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं, 1 वीक के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं। डिपेंड ऑन you कि आप स्कैल्पिंग करना चाहते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, swing trading, short term trading करना चाहते हैं, तो उसके हिसाब से आप टाइम फ्रेम सिलेक्ट करेंगे, लेकिन तरीका ये सेम ही रहेगा। आप इसे निफ्टी में कर सकते हैं, आप इसे बैंक निफ्टी में कर सकते हैं, आप इसे स्टॉक्स में भी कर सकते हैं, मिड कैप निफ्टी, आप इसे स्टॉक में, mid cap Nifty, Nifty, bank Nifty सभी में कर सकते हैं। तरीका सेम ही रहेगा, चार्ट मार्केट इसी तरह से मूव करते हैं। अब यहाँ पर ये जिस दिन मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ उसी दिन का ये चार्ट है। मार्केट ओपन हुआ, ऊपर गया और मार्केट ने एक फॉल दिया। यहाँ पर मार्केट ने सपोर्ट लेने की कोशिश की, मतलब अब ये मार्केट का जो है रेजिस्टेंस बन चुका है। तो यहाँ पर इस एरिया में आपको दिखेगा कि मार्केट जो है यहाँ पर रेजिस्ट कर, अब यहाँ पर मार्केट ने इस रेजिस्टेंस के ऊपर एक बड़ी कैंडल को क्लोज कर दिया, एक बड़ी कैंडल को यहाँ पर क्लोज कर दिया। तो हम ये कह सकते हैं कि अब मार्केट ने जो है breakout दिया है। अब यहाँ पर हमारी एंट्री कैसे बनेगी, इस वाली कैंडल ने अगर breakout दिया है और ये मार्केट का पहले रेजिस्टेंस था, तो मार्केट इसको रीटेस्ट करने के लिए एक बार जरूर आता है, या जनरली आता ही। तो ये जो पॉइंट है, जो रेजिस्टेंस का पहला पॉइंट था, ये पहले रेजिस्टेंस था, अब ये सपोर्ट बन गया। तो अब इस सपोर्ट पर हमारी जो है वो एंट्री बनती है। तो इस तरीके से क्या होगा कि आपका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस छोटा रहेगा और आपके टारगेट जो है वो बड़े रहेंगे one is to two, one is to three के, मतलब आपका रिस्क और रिवॉर्ड जो है वो रेशो काफ़ी फेवरेबल रहेगा।
अगर आप सपोज एंट्री लेने में चूकते हैं, आप breakout होने पर ही एंट्री लेते हैं, तो यहाँ पर आपको पहले प्राइसेस नीचे चली जाती है, उसके बाद फिर प्राइस ऊपर चली जाती है। लेकिन अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, तो आपको ये पता होता है कि एंट्री पॉइंट कितना इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आप एंट्री लेते हैं वहीं से मार्केट अगर ऊपर जाना शुरू करता है तो आपको कितना बेनिफिट हो सकता है। तो एंट्री लेते टाइम आपको थोड़ा पेशेंस रखना है, breakout होने के बाद मार्केट को एक रीटेस्ट करने देना है, जहाँ पे आपका रिस्क और रिवॉर्ड रेशो काफ़ी फेवरेबल होगा, वहाँ पे आपकी एंट्री बनती है और इस तरीके से आप एंट्री ले सकते हैं सभी टाइम फ्रेम पर और किसी भी इंस्ट्रूमेंट। तो इस तरीके से आप इस breakout लेवल का यूज़ जो है करके अपने ट्रेडिंग जो है एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं, प्रॉफिटेबल ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के कंटेंट मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ।